नमस्कार मेर्चित कौशे काप सुभी का स्वागत करता हूँ आई आए एमटी मीडिये के विशे स्कारेक्रम हिस्ट्य अफ देरे में भारतिय जनसंग की आज के दिन हुई थी स्थापना भारतिय जनसंग देश का पुराना राजनेतिक दल था जिससे 1980 में भारतिय जनता पार्टी का गठन हुआ भारतिय जनसंग की स्थापना डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर जी ने 21 अक्टूबर 1951 को दिल्ली में की थी इसका चुनाफ चिन दीपक था जनसंग ने 1952 के संसदिय चुनाफ में तीन सीटो पर विजय प्राप्त की थी जिसमें डॉक्टर मुखर जी सुएम भी शामिल थे 1975 से 1976 में लगाये गए आपातकाल के दौरान जनसंग सहित सभी प्रमुक राजनेतिक दलों का विलेकर जनता पार्टी का गठन किया गया था लेकिन जनता पार्टी 1980 में तूट गई और जनसंग की विचारधारा के नेताओं ने भारतिये जनता पार्टी का गठन की 21 अक्टूबर 1969 को चीन से लगी सीमा की रक्षा करते हुए 10 पुलिसकर्मियों ने सर्वोच बलिदान दिया था उन पुलिसकर्मियों के बलिदान के सम्मान में हर साल 21 अक्टूबर को National Police Day मनाया जाता है 21 अक्टूबर के दिन 20 पुलिसकर्मी अपने लापता साथियों की तलाश में जा रहे थे इसी भी चीनी सैनिकों ने उन पर गोलियां बरसानी और ग्रिनेड फैंक ने शुरू कर दिये अचानक हुए इस हमले में दस वीर पुलिस कर्मी शहीद हो गए थे पहले तिबबत के साथ भारत की करीब धाई हजार मी लंबी सीमा की निगरानी की जिम्मेदारी पुलिस कर्मीयों की थी फ्रांस में आज के दिन पहली बार महिलाओं को मिला था मतधिकार फ्रांस जैसे विक्सित देश में भी महिलाओं को बहुत बाद में वोटिंग के अधिकार दिये गए इसके लिए उन्हें लंबी लडाई लडनी पड़ी फ्रांस में पहली बार 21 अक्टूबर 1945 को महिलाओं को वोटिंग का अधिकार दिया गया था जबकि न्यूजीलांड को दुनिया के पहले ऐसे देश के तौल पर जाना जाता है जिसने 1813 में महिलाओं का मताधिकार सुनिश्चित किया था हाला कि तब वह ब्रिटिश उपनिवेश था आस्ट्रेलिया ने 1902 में महिलाओं को वोटिंग का अधिकार प्रदान किया था फिन्लैंड ने 1906 और नॉर्वे ने 1913 में महिलाओं को मताधिकार दिया था हिंदी फिल्मों के प्रसिद अभीनेता शम्मी कपूर का आज की दिन हुआ था जन मशूर फिल्म अभीनेता शम्मी कपूर का जन 21 अक्टूबर 1931 को हुआ था शम्मी कपूर को विशेश नृतिशैली पहनावे आदी के कारण भारत का एल्विस प्रेसली कहा जाता था उन्होंने 1953 में जीवन जियोति फिल्म से अपने फिल्मी करियर की शुरुवात की थी और उसके बाद कई हिट फिल्में दी शम्मी कपूर की हिट फिल्मों में तुमसा नहीं देखा दिल देके देखो जंगली प्रोफिसर चाइना टाउन जानवर तीसरी मंजिल एन इवनिंग इन पैरिस शामिल है फिल्म ब्रहमचारी के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ट अभीनेता और फिल्म विधाता के लिए सर्वश्रेष्ट सहायक अभीनेता का फिल्म फेर पुरुसकार मिला था आज के लिए बस इतना है कल फिर बेट होगी इत्यास में दर्ज कुछ और मेतन गटनों के साथ तब तक देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए IIMT मीडिया